मैं हूँ सवा परवीन सवा डिश्यस में आप सब का विल्कम करती हूँ आज हम बनाने जा रहे हैं क्रंची कॉन यह लगभग हाइसोग्राम कॉन है जो उबले हुए है चलिए इसके इंक्रेडियन्स आपको बता देती हूँ सबसे पहले मैं ने लिया है एक टी इज्श्पुन लालमेच हाफ टी इज्पुन नमक हाफ टी इज्पुन चाट मसाला हाफ टी इस्पुन आमचूर Date राफ टी इस्पुन काला नमक एक चुटकी हल्दी एक चुटकी से भी कम सोडा यह है कॉर्ण फ्लोर जो आधी कठोरी है आधी कठोरी से भी कम मैदा हम इन दोनों को जरुवत के मुताविक रियोज करेंगे लेमन जूस बिल्कुल दो चार ड्रॉब इसके चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं अबसे पहले मैं कॉर्ण दाविया हूं तीन से चार चमच्छ दो चमच्छ मैदा और बाखी सब मसालब जरूरत के हिसाब से मैं इसमें पानी एट करती हूं यह बैटर को हमें पतला ही रखना है जादा गादा रहें करना है लगभग इस तरह कर से पतला होना जाएं मैं इसमें निम्बो एट कर रही हूं तो चार ड्रॉप इसके चलिए आप इसमें कॉर्ण एट करती हूं चलिए सारे कॉर्ण मैंने मिक्स कर लिए हैं थोड़ा सा पहले तल कर देख लेते हैं अगर कुछ पतला रहे गया तो थोड़ा सा और कॉर्ण और मैदा एट करेंगे चलिए तेल हमारा गर्म हुआ हो गया है चलिए आप यह तल कर देखते हैं सबसे पहले यह देखिए पर्फेक्ट हुए है चलिए इसी तरह से ही सारे कॉर्ण को हम डिप्राई कर लेते हैं लाए चलिए यह हमारे कॉन रड़ी हो गया है उपर से क्रंची और अंदर से साफ्ट और वेरी टेस्टिए झालिए